चने का कैसा रहेगा भाव, क्या बनेगी तेजी? आइए जानने की कोशिश करते हैं। दरअसल पिछले सप्ताह चने की कीमतों में गिरावट देखने को मिली। बीते सप्ताह के दौरान चना दाल बेसन में मांग न रहने से लगभग तीन सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट दर्ज की गई। चना दाल में कमजोर मांग और नए फसल की बढ़ती आवक का दबाव फिलहाल चने की कीमतों पर देखने को मिल रहा है। वहीं अगर दिल्ली की बात की करें तो दिल्ली में चने के दाम में तीन सौ रुपये तो मंडियों में क्वालिटी अनुसार सौ से दो सौ रुपये का बाजार कमजोर देखने को मिला। दरअसल चने की आवक अभी महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश से लगातार बढ़ रही है और राजस्थान में भी धीरे धीरे सुधार हो रहा है, जिसके चलते चने की कीमतों पर दबाव बना हुआ है। उधर देखा जाए तो चने की फसल भी कमज़ोर है, लेकिन MSP के आसपास भाव होने से मंडियों में आवक बढ़ने लगी है, जिसके चलते चने में गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं चने के उत्पादन में उम्मीद की जा रही है कि गिरावट आ सकती है, यानी चने के उत्पादन में बड़ी गिरावट का अनुमान लगाया जा रहा है। चने का उत्पादन इस बार बासठ लाख टन होने का अनुमान है, जबकि पिछले साल बहत्तर लाख टन हुआ था। वहीं देखा जाए तो देश में कमज़ोर बुआई के बाद यील्ड में भी कमज़ोरी का अनुमान है। उधर नाफेड के पास 2023 में चने का स्टॉक नौ लाख पच्चीस हजार टन के आसपास रहने का अनुमान लगाया गया है। वहीं बाजार जानकारों का कहना है कि दिल्ली चना हमारी उम्मीद के विपरीत बड़ी तेजी से सप्ताह में कमज़ोर हुआ है। ऐसे में दिल्ली चना अट्ठावन सौ के आसपास मजबूत सपोर्ट बनाता हुआ दिखाई दे सकता है। चना फिलहाल उम्मीद से काफ़ी कमज़ोर है, इसीलिए चने की सप्लाई और डिमांड को देखते हुए चना का फंडामेंटल आगे चलकर मजबूत बन सकता है। जानकारों का कहना है कि फिलहाल चने में सीमित मात्रा में खरीदारी करके चलना चाहिए। वहीं अगर भाव की बात की जाए तो मार्च अप्रैल में चने का भाव सुस्ती के साथ कारोबार करता दिखाई दे सकता है, लेकिन मई में चने में अच्छे सुधार की उम्मीद बताई जा रही है। Bureau report, market times TV.